नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पे स्वागत करता हूं। और माफ़ी चाहूँगा आप लोगों के लिए मैं आज के लिए वीडियो नहीं बना पाया, क्योंकि मैंने बताया था आप लोगों को कि मैं कुछ काम से बाहर जा रहा हूँ, तो इसीलिए आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बना पाया। फिर भी कोई बात नहीं, हम कल के लिए देखते हैं कल मार्केट में क्या मोमेंटम हो सकता है। और जैसे कि हम लोगों ने पिछले दिनों में कुछ ऐसे ही लेवल्स एनालिसिस किए थे और आपने देखा होगा काफ़ी सारे लेवल आज अचीव हुए हैं, क्योंकि हम लोगों ने प्लान किया था 300 के आसपास एक लेवल, जैसे कि Tata Motors का। तो चलिए हम लोग डायरेक्टली डिस्कस करेंगे कल के लिए लेवल्स क्या हो सकता है। गाइस, अगर अभी तक किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो प्लीज़ तुरंत कर लो, और जैसे कि नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर प्रेस कर लेना। और अगर चैनल सब्सक्राइब हुआ है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा के सपोर्ट ज़रूर कीजिए। चलिए हम लोग पहले देखते हैं कि Tata Motors का कल का लेवल क्या हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर थोड़ा सा एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है और हो सकता है यहाँ से एक रेड कैंडल बनाना शुरू करे मार्केट। जैसे कि मान के चलो अगर गैप अप कर लेता है मार्केट ऊपर के लिए, तो एक रेड कैंडल बना के मार्केट नीचे आ सकता है। तो डायरेक्टली मैं आपको लेवल्स के ऊपर चलता हूँ। जहाँ पर इसने क्लोजिंग दिया है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा 290 का। अगर मार्केट 290 के नीचे चला जाता है आप सेल कर सकते हो। यहाँ से, यहाँ पर आपको काफ़ी दो टारगेट देखने को मिलेगा, जैसे कि आपका यहाँ पे दो टारगेट आपको देखने को मिलेगा 287, 287 के साथ साथ 281। ये दो टारगेट आपको पहले देखने को मिलेगा। अगर 290 के नीचे खुल जाता है और उसके नीचे सस्टेन करता है तो यहाँ पर दो टारगेट रहेगा 287 और 281। और रेजिस्टेंस की बात कहूँ, रेजिस्टेंस 299 का डे हाई रहेगा। 299 के ऊपर जैसे ही जाएगा 30, हम लोग प्रीवियस डे का कैंडल चेक कर लेंगे, मैं आपको डायरेक्टली उस कैंडल पर दिखा देता हूँ। देखिए हमने जैसे कि प्लान किया था हम लोगों ने 315 के आसपास एक लेवल हो सकता है और 315 के आसपास मेरा बड़ा टारगेट दिखाई दे रहा है। तो उससे पहले भी एक टारगेट रहेगा आपके लिए, मैं बता देता हूँ। 315 से पहले 307, 307 का एक टारगेट पकड़ के जा सकते हो। अगर मार्केट 307 के ऊपर चलने लगता है, मान के चलो अगर 291 की 299 के ऊपर चलता है, बाय कर सकते हो। 307 के आसपास एक टारगेट रहेगा। और अगर 307 के ऊपर भी चलता है 316 के आसपास नेक्स्ट टारगेट आपके लिए रहेगा। ध्यान रखिए अगर मार्केट 307 के नीचे अगर सस्टेन करता है वहाँ से एक बड़ा सेलिंग प्रेशर बन सकता है, क्योंकि मार्केट काफ़ी ऊपर आ चुका है। और यहाँ पर देखिए एक ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट आज अच्छा कैंडल बनाए, तो हो सकता है यहाँ पर एक रेड कैंडल बनाने की कोशिश कर सकता है। तो 299 के नीचे अगर खुल जाता है, 299 के आसपास जाके नीचे आने लगे, सेल कर सकते हो, 290 तक आपका टारगेट रहेगा। I hope आपको समझ आ, आना चाहिए कि जो लेवल आपको दे रहा हूँ कि काफ़ी इससे पहले भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आप लोगों ने कमाया था मार्केट पर। तो कल के लिए भी सेम मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि देखो जो लेवल दे रहा हूँ 290 का लेवल आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा, 299 ये आपका रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर 299 के ऊपर चलता है बाय करो, 290 के नीचे जा रहा है सेल करो, इतना ही कहूँगा। और जो भी लेवल आपको मिलता है मार्केट को पहले वेट करो, मार्केट उन लेवल के नीचे सस्टेन करना चाहिए, उसके बाद आप लोग पोजीशन ले सकते हो। चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो के ऊपर चलते हैं। चलिए हम लोग फिलहाल देखते हैं भारत इलेक्ट्रॉनिक के ऊपर। जैसे कि मैंने परसों आपको बताया था कि ये कैंडल बहुत ही अच्छा बना है, तो उसके बाद देखिए मैंने कुछ एनालिसिस नहीं किया था, इसके लिए मुझे पता है आप लोग काफ़ी सारे लोगों ने कन्फ्यूजन के तहत आप लोग कुछ ट्रेड नहीं ले पाए होंगे। तो कल के लिए हम लोग डिसाइड करते हैं, यहाँ पे डिस्कस करेंगे क्या हो सकता है कल के डेट पर और कौन से लेवल पर हम इसको ट्रेड कर सकते हैं वो भी देखेंगे। देखिए इसका सपोर्ट जो है भारत इलेक्ट्रो भारत इलेक्ट्रॉनिक का सपोर्ट जो है काफ़ी मेरे, मेरे ख्याल से भारत भारत इलेक्ट्रॉनिक का सपोर्ट काफ़ी नज़दीक है, तो मैं आपको दूर का कोई सपोर्ट नहीं दूंगा या कोई रेजिस्टेंस नहीं दूंगा। आप लोगों को सिर्फ इतना ही देखना है कि जो भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आपको मिल रहे हैं उनको आपको सिर्फ फॉलो करना है। जैसे कि 135 का आपका रेजिस्टेंस मेरा दिखाई दे रहा है और सपोर्ट आपका करीबन 132.40 पैसा, यानी कि हमारा डे डे लो आपका सपोर्ट का काम करेगा और यहाँ पे 135 आपका रेजिस्टेंस का काम करेगा। कल हो सकता है आपका मार्केट अगर सपोर्ट, देखो ये जो ये कैंडल का लो इसमें सपोर्ट ले रहा है मार्केट, अगर मार्केट इस जगह पर सपोर्ट लेता है तो ऊपर के लिए एक टारगेट बन सकता है करीबन 141 के ऊपर। तो अगर ये लेवल जैसे कि वन वन थर्टी टू पॉइंट फोर्टी अगर ब्रेक कर देता है तो समझ लीजिए मार्केट को दोबारा नीचे आना चाहिए, जैसे कि वन ट्वेंटी एट के आसपास, और वन ट्वेंटी एट के नीचे भी जाता है तो करीबन वन ट्वेंटी जैसे कि वन ट्वेंटी सिक्स और one twenty five twenty six के आसपास नीचे टारगेट रहेगा। और अगर वन थर्टी फाइव के ऊपर चलता है सेम one thirty seven seventy five उसके ऊपर चलता है, जैसे कि वन थर्टी नाइन फिफ्टी पैसा, और उसके ऊपर भी जाता है वन फोर्टी वन के आसपास टारगेट रहेगा। गाइस वीडियो छोटा करने के लिए मैं थोड़ा फास्ट बोल रहा हूँ और हम लोग थोड़ा तुरंत एनालिसिस करेंगे। काफ़ी लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वीडियो छोटा करने के लिए, तो करीबन पंद्रह बीस मिनट के अंदर अगर वीडियो हो जाता है तो अच्छा है आप लोगों के लिए।
तो गाइस आप लोग को पता चला होगा कि सपोर्ट कौन सा है। जैसे कि सपोर्ट आपका 132.40 पे ऐसा सपोर्ट है, 135 का रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर जाता है मार्केट। बाय करो, अगर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच में मार्केट ट्रेड होता है तो आप उसी हिसाब से ट्रेड लेके अपना प्रॉफिट निकाल के एग्जिट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट स्टॉक पर चलते हैं। स्टॉक पर जाने से पहले अगर अभी तक किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करो। वीडियो को लाइक करना मत भूलना, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ। जैसे कि बिजी बिजी शेड्यूल पर भी आप लोगों को वीडियो बना रहा हूँ, तो आपके तरफ से एक सपोर्ट होना चाहिए, जैसे कि सब्सक्राइब एंड लाइक का बटन दबा के। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा ITC। देखिए ITC में आ, हमने प्रीवियस डे पे देखा था कि अगर सपोर्ट के नीचे जाता है मार्केट तो हो सकता है नीचे का टारगेट दोबारा आ सकता है, पर मेरे ख्याल से यहाँ पर एक अच्छा ब्रेकआउट लेवल बनना चाहिए। पर मार्केट अभी भी श्योर नहीं है। अभी मेरे ख्याल से थोड़ा नीचे आने के बाद और बायर एंट्री करने के बाद ही मार्केट इस लेवल को ब्रेक कर सकता है। जैसे कि मैं यहाँ पर क्रॉसर रख रहा हूँ, देख लीजिए आप लोग, ये लेवल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट दोबारा 219 के ऊपर चलता है तभी जाके हम लोग प्लान कर सकते हैं अप साइड के लिए। तो फिलहाल के लिए हमारे पास एक सपोर्ट आ चुका है दो सौ दो सौ पन दो सौ बारह रुपये तीस पैसा। अगर मार्केट दो सौ बारह रुपये तीस पैसा का सपोर्ट ब्रेक कर देता है, यहाँ पर एक टारगेट आपको रहेगा दो सौ दो सौ ग्यारह और दो सौ नौ। दो सौ नौ के बाद आपका डायरेक्ट टारगेट रहेगा 205। याद रखिए अगर 211 में अगर मार्केट सपोर्ट ले लेता है तो हो सकता है हम लोग को यहाँ से दोबारा एक बाइंग का अपॉर्चुनिटी मिलेगा। अगर 211 पे मार्केट सपोर्ट नहीं लेता है तो यहाँ पे 209 और 205 के आसपास मार्केट दोबारा रिटेस्ट करेगा। अगर रेजिस्टेंस की बात कहूँ दो सौ पंद्रह रुपया, two one five rupees eighty five पैसा, अगर उसके ऊपर चलता है मार्केट तो बाइंग पोजीशन बन सकता है। यहाँ पर टारगेट रहेगा, पहला टारगेट रहेगा two one nine point forty rupees और नेक्स्ट आपका रहेगा ट्रिपल टू। उसके बाद मैंने दिया हुआ था ट्वेंटी सेवन के, टू ट्वेंटी सेवन के आसपास और टू थर्टी के आसपास। ये टारगेट आपको तुरंत अचीव होने वाले हैं। तो खास करके जो लेवल बता रहा हूँ दोस्तों, उन लेवल के ऊपर फोकस ज़रूर रखिए और उसी हिसाब से ज़रूर ट्रेड करें। काफ़ी लोग चाहते हैं कि उनको एक अच्छा ट्रेड मिल जाए, बट अच्छा ट्रेड लेने से पहले आपको भी कुछ सीखने की ज़रूरत है कि आप लोग को अगर ट्रेड लेना पता नहीं है तो अगर आपको जितना अच्छा लेवल मिले आप कभी भी ट्रेड नहीं कर पाओगे। तो आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ आप ये लेवल्स को ज़रूर नोट करें और उसी हिसाब से आप इन लेवल के ऊपर काम करें। सपोर्ट आपका हो गया two one two point thirty पैसा, नीचे का टारगेट रहेगा two double one, two zero nine and two zero five. Resistance आपका रहेगा two one five eighty five पैसा, उसके ऊपर जाता है two one nine point forty पैसा। सेकेंड टारगेट रहेगा ट्रिपल टू, तीसरा रहेगा टू टू सेवन से लेकर टू थर्टी के आसपास। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं और ख़ास करके सबको रिक्वेस्ट करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो, जैसे कि आप लोग वीडियो पर देख के ट्रेड ले सकते हो। काफ़ी सारे लोग को ये लेवल्स ज़रूर मिलने चाहिए। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं।
चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा अशोक लेलैंड। देखिए अशोक लेलैंड ने यहाँ पर जो कैंडल बनाया है वो इनडिसीजन कैंडल बनाया है, इतना अच्छा कैंडल नहीं बनाया, फिर भी लोअर शैडो आपका थोड़ा लंबा है। तो यहाँ पर हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग का काम हुआ है। बट हमें देखना है जो लेवल आपको देने जा रहा हूँ, खास करके उन लेवल को आप ज़रूर नोट करके रखें। 120 पर 120 पर अभी क्लोजिंग आया है, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम करेगा 121। देखिए तो यहाँ पर आपका रेजिस्टेंस का काम करेगा 121। अगर मार्केट 121 के ऊपर जाता है, डे हाई 123.70 पैसा का दोबारा रीटेस्ट करेगा, तो ये रीटेस्ट करेगा 123 रुपीज़ सेवेंटी पैसा, और 123.70 पैसा के ऊपर जैसे ही जाएगा 125 इसके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। 125 रुपीज़ 45 पैसा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे उसको क्रॉस करेगा, हम लोगों ने जैसे प्लान किया था 128 एंड 131, यहाँ तक में भी ऊपर जा सकता है। आपको याद रखना है 121 के ऊपर आपको बाय करना है, अगर उसके ऊपर जाता है टारगेट रहेगा 123.50 पैसा, सॉरी 123.75 70 पैसा, उसके ऊपर जाता है 125.40 पैसा, अगर उसके ऊपर जाता है 128 एंड 130 31। सपोर्ट का काम करेगा आपका जैसे कि one one eight, one one eight के नीचे आ जाता है 115.70 पैसा। दूसरा टारगेट रहेगा one one two rupees sixty five पैसा के आसपास आपका नेक्स्ट टारगेट रहेगा। गाइज काफ़ी सारे लोग और आ, हो सकता है आज वीडियो देखेंगे, अगर समझ नहीं आएगा तो प्लीज़ इन लेवल के ऊपर आप ट्रेड करो, क्योंकि आज मैं कोशिश कर रहा हूँ वीडियो को थोड़ा छोटा बनाने के लिए आप लोगों के लिए। तो प्लीज़ दो तीन दिन के बाद मैं जैसे ही वापस आ जाऊँगा, हम लोग सेम जैसे पहले एनालिसिस कर रहे थे चार्ट के ऊपर, हम लोग ड्राइंग करके देखेंगे, काफ़ी सारा चीज़ें मैं मेंशन करके बताऊंगा। तो फिलहाल ये पॉसिबल नहीं है, आप लोग के लिए थोड़ा वक्त निकाल के मैं आपको वीडियो बना के दे रहा हूँ। तो ये चीज़ को आप थोड़ा कंसिडर करें कि जो लेवल्स दे रहा हूँ उनके ऊपर ट्रेड करो और कंप्लेन मत करो प्लीज़, क्योंकि मुझे पता है आप लोगों को समझ नहीं आएगा, थोड़ा थोड़ा बहुत फास्ट बोल रहा हूँ और वीडियो छोटा बना रहा हूँ। तो कोशिश करें जो लेवल दे रहा हूँ उन लेवल को समझ के ट्रेड करने के लिए। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं and next and final stock रहा कल के लिए। ओके चलिए नेक्स्ट स्टॉक आपका रहेगा DLF. देखिए DLF में काफ़ी सारा मोमेंटम आपका 300 के आसपास मिला। फिलहाल मार्केट जो एक बहुत ही ख़राब कैंडल बना है। देखिए यहाँ पर जो लेवल दे रहा हूँ वो लेवल के नीचे मार्केट काफ़ी वीक रहेगा, जैसे कि आपका 288, 288 का लेवल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर 288 के ऊपर चलता है टू एटी एट रुपीज़ फिफ्टी पैसा, अगर DLF two eighty eight fifty पैसा के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो। उसके नीचे जब रहेगा, जब तक रहेगा तब तक आप सेल कर सकते हो। कैसे मैं आपको लेवल बता देता हूँ। देखिए सपोर्ट यहाँ पर, सपोर्ट यहाँ पर दिखाई दे रहा है मेरे, मेरे सामने, आ, दो सपोर्ट मैं देख पा रहा हूँ।
Two eighty eight, two eighty two, two eighty two rupees sixty पैसा आपके लिए एक सपोर्ट का काम करेगा और रेजिस्टेंस का काम करेगा two eighty eight rupees forty fifty पैसा। अगर market two eighty two rupees sixty पैसा के नीचे आ जाता है आप सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा two seventy nine, two seventy nine के नीचे अगर आता है तो नेक्स्ट आपका टारगेट रहेगा यहाँ पर two sixty eight, sorry two seventy five and two sixty eight eighty पैसा। तो काफ़ी नीचे आ सकता है, ध्यान रखिए ये लेवल्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। Two eighty eight, two eighty eight, sixty, sixty पैसा आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल है, उसके नीचे चलता है सेल करो और टू एटी एट फिफ्टी पैसा के ऊपर ज़्यादा बाय करो। टू एटी एट फिफ्टी पैसा के ऊपर जैसे ही जाएगा पहला टारगेट रहेगा two ninety seven ninety four, next target रहेगा नाइन्टी सेवन एंड तीसरा रहेगा थ्री ज़ीरो वन के आसपास। याद रखिए ये लेवल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसी हिसाब से ज़रूर ट्रेड करें। जो लेवल आपको दे रहा हूँ ये काफ़ी मदद करेंगे आप लोगों को। और जैसे कि हम लोग प्लान किए थे यूट्यूब लाइव के लिए, फिलहाल पॉसिबल नहीं हो रहा है तो हम लोग प्लान करेंगे जैसे कि पच्चीस छब्बीस के बाद मैं जैसे ही वापस आऊँगा आप लोगों के लिए निफ्टी, बैंक निफ्टी और जो भी काफ़ी सारे स्टॉक आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। और चलिए हम लोग देखते हैं जो भी स्टॉक आपको दिया हूँ उनके ऊपर आप ट्रेड ज़रूर करें। और काफ़ी अच्छे स्टॉक दिया हूँ, काफ़ी अच्छा मोमेंटम होता है, अच्छा पैसा बनता है स्टॉक के ऊपर। और जैसे ही मैं लेवल दिया हूँ उसी हिसाब से काम करें और एक अच्छा पैसा ज़रूर बनाए। गाइस अभी तक अगर किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, वीडियो को लाइक नहीं किया हो, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ज़रूर शेयर करें। आज के लिए इतना ही फ्रेंड, धन्यवाद।